तो मैं रोज सबेरे चुकि बड़ी मुश्किल से फोन लगता था तो अपनी माँ से बात करने के लिए मैं सबेरे चार बजे जगता था पीसी हो जाता था राजाजी पुरम में रहता था लखनों में कि किसी तरह से बात हो जाए बात करता था बात करके आता था और साथ साथ पढ़ाई भी चल रही थी सारी चीजें चल रही थी तो सफर आसान नहीं था लेकिन उस वक्त में आज से मैं ये बात जो बता रहा हूं आप रों को करीब करीब 25 साल पहले की बाते बता रहा हूं 25-26 साल पहले की और जब मैंने अपनी हायर सेकंडरी केकेवी कॉलेज लखनव उसे पास की तो मैंने सहारा में नौकरी जोइन कर ली जब मैं ग्रिजुएशन फर्स्ट इयर में गया एक साल दो साल स्ट्रगल चला लेकिन मैं 99 में बंबई का सबसे यंगेस चीफ आफ ब्यूरो एपॉइंट हूँ अराश्टी सहाराकबार का और जब मैं बंबई पहले मुझे नौइडा बुलाया गया फिर मैं वहां से ट्रेन पकड़ी राजधानी एक्स्प्रेस एसी थ्री का रिजवेशन मुझे कंपनी ने करा के दिया आठ दिसंबर 1999 में जब मैं मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर उत्रा तो मैंने किसी स्टेशन पर उतनी भीड पहले कभी नहीं देखी तो मैं थोड़े देर के लिए सहम के खड़ा हो गया किनारे फिर मैं एक आदमी मुझे लेने आया था तो सहरा ग्रूप में सहरा चेर्मेन ने ये बेवस्था रखी थी कि जिम्मेदारी के जगह पे कोई छोटा कर्मचारी हो या बड़ा कर्मचारी हो उसको फेसलिटी वो पूरा देते थे अच्छे से तो एक आदमी लेने आया था ए आफिस कहा है मुझे गेस्ट हॉस या नहीं जाना मुझे पहले आफिस जाना तो बोले कि नर्मन पॉइंट पर आफिस है तो मैंने का मुझे आफिस ले चलिए पहले तो अट्लांटा बिल्डिंग में नर्मैन siya मेंgew璃 नाइंत फ्लोर पे सहरा का ंफिस हुआ करता था और मिलते ही मैंने वहाँ पे ज्वाइनिंग देने के बाद एक दो लोगों का नंबर लेके आया था दिल्ली से मैं उन दोनों को फोन किया फोन करने के बाद मैं चर्च गेट इस्टेशन आया दो रेलवे के सीनियर आफिसर से मिला इंकम टेक्स बिल्डिंग बगल में थी वह किसी सजन का नंबर लेके आया था उनको फोन किया उन से मिला और मैंने 8 दिसंबर 99 से बंबे उतरने के बाद मैंने अपना काम ओही से शुरू कर दिया यह जो मैंने अपनी शुरुवात की कहाने आप लोगों को इसलिए बताई कि तब के समय में अब के समय में बहुत एक ल तरक्की दुनिया ने पिछले तीन लाक सालों में की उतनी तरक्की अगले तीन हजार सालों में हुई और जितनी तरक्की दुनिया को बहतर बनाने के लिए तीन हजार सालों में हुई उतनी तरक्की अगले तीन सो सालों में हुई और जब वो तीन सो साल आये तब इंडुस समय मैंने आज से 25-30 साल पहले बिताया वो अब दायरा जो है कुछ महीनों में पूरा होता है